हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। देखिए, हमारे बड़ों ने कुछ बातें कही हैं कि किसी भी चीज़ की अति, यानी कोई चीज़ ज़्यादा हो जाए तो भी वह नुकसान करती है और कोई चीज़ कम होती है तो भी वह नुकसान करती है। तो हमें हर चीज़ का बैलेंस बिठाना चाहिए, ना तो वो हद से ज़्यादा होनी चाहिए, ना हद से कम होनी चाहिए। देखिए, कोरोना संक्रमण काल में जो काढ़ा हम ले रहे हैं वो हमें एक वरदान के रूप में मिला है, लेकिन अगर हम इसका हद से ज़्यादा उपयोग करेंगे तो यह हमारे लिए अभिशाप भी बन सकता है। तो कई लोगों के लिए यह अभिशाप भी बन सकता है। आयुर्वेदिक काढ़ा हमें कोरोना से तो बचा रहा है, लेकिन कुछ लोगों के लिए यह परेशानियों का कारण भी बन रहा है। लोग जो इम्यूनिटी बूस्ट करने वाला काढ़ा बचाव के लिए ले रही हैं, उससे अब लोगों को परेशानी भी होने लगी है। जी हाँ, ये बिल्कुल सच्चाई है। आयुर्वेद के अनुसार कोई भी औषधि, आयुर्वेदिक औषधि हमेशा मौसम, प्रकृति, उम्र और हर किसी व्यक्ति की स्थिति को देखकर दी जाती है। अगर इन चीज़ों को ध्यान में नहीं रखा जाएगा तो ये औषधियाँ फ़ायदे की जगह आपको नुकसान भी पहुंचा सकती हैं। अगर आप काढ़े का सेवन कर रहे हैं और आपको अगर ये लक्षण दिखते हैं, जैसे कि नाक से खून आना, मुंह में छाले पड़ना, पेट में जलन होना, पेशाब करते हुए जलन होना, अपच व पेचिश की समस्या, तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। आइए जानते हैं कि काढ़ा जो है वैसे तो आयुर्वेदिक औषधि है, इसका कोई नुकसान नहीं हो सकता, लेकिन इसको गलत ढंग से लिया जाए तो यह नुकसान क्यों कर सकती है हमें। इम्यूनिटी बूस्टर यानी जो काढ़ा हम बनाते हैं उसमें काली मिर्च, सौंठ, पीपली, दालचीनी, हल्दी, गिलोय, अश्वगंधा जैसी औषधियों का प्रयोग किया जाता है। इन सभी चीज़ों की तासीर जो है ना बहुत गर्म होती है।
अगर आप इन चीज़ों का सेवन बिना किसी हिसाब के कर रहे हैं।
तो उसके शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी बन सकती है। खासकर गर्मी के मौसम में ये गर्म तासीर वाली चीज़ें ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। सर्दियों, अगर सर्दियां हो तो फिर इतना नुकसान नहीं पहुंचाएंगी ये चीज़ें, लेकिन गर्मियों के मौसम में ये ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो फिर हमें करना क्या चाहिए? देखिए, काढ़ा बनाते हुए हमें कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। अगर हम उन बातों को ध्यान में रखते हुए काढ़ा बनाते हैं तो यह हमें समस्या पैदा नहीं करेगा। काढ़ा बनाते समय औषधियों की मात्रा का ध्यान रखें। जब आप काढ़े का सेवन करें तब आपको किसी तरह का कोई नुकसान दिखे आपके शरीर में तो काढ़े में गर्म चीज़ों की मात्रा थोड़ी कम कर दें। इससे भी अगर आपकी समस्या कम नहीं हो रही तो आप किसी आयुर्वेदिक वैद्य के पास ज़रूर जाएं और उनकी सलाह लें। Thank you friends, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।